Hello friends MP3 stitching channel में आपका स्वागत है। friends, aaj ke is video में हम simple kurti boat neck kurti की जो है stitching karna सीखेंगे। तो आपने अगर इसका कटिंग का वीडियो नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके एक बार ज़रूर देख लेना, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये हमारी स्लीव से इसको हम साइड में रख देंगे अभी, और पार्ट को एक पार्ट को जो है हम खोल के रख लेंगे इस तरीके से। और अब नेक में जो है हम पट्टी लगाएंगे। आप देख सकते हो मैं किस तरीके से पट्टी लगाऊंगी।
तो पट्टी की चौड़ाई ली है मैंने डेढ़ इंच, तो आपको डेढ़ इंच पट्टी की चौड़ाई लेनी है। और पट्टी को आपको इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है और इसमें छोटी-छोटी चुन्नट डालनी है आपको इस तरीके से, ताकि जब हम पट्टी को पलटेंगे तो हमारी इसमें सल ना आए और हमारी जो है पट्टी फिनिशिंग से मुड़े। तो आपको इसी तरीके से इसमें चुन्नट डालनी है छोटी-छोटी, आपको ज़्यादा बड़ी नहीं डालनी, इसमें छोटी-छोटी ही डालनी है। और एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देंगे और नेक में छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और पट्टी को पलट देंगे इस तरीके से।
तो देखो ये हमारी जो है नेक में पट्टी लग चुकी है। तो हम अब इसी तरीके से जो है दूसरे वाले नेक में भी पट्टी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो मैंने दूसरे वाले नेक में भी जो है पट्टी इसी तरीके से जॉइंट कर ली है, लगा ली है। अब हमको शोल्डर जॉइंट करना है। तो शोल्डर जॉइंट करने से पहले आपको आर्म होल की तरफ से हाफ इंच जितना आपको इस तरीके से छांटना है, इसको आर्म होल की तरफ झुकाना है, क्योंकि ये हमारा बोट नेक में है तो इसीलिए हमको झुकाना रहता है इसमें। और सिलाई थोड़ी मजबूत लगा ले तो हमारी सिलाई टूटनी नहीं चाहिए। हमने दोनों शोल्डर पे सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें आस्तीन जॉइंट करेंगे। तो आपको देख लेना है कि हमारी आगे वाली आस्तीन कौन सी है और पीछे वाली कौन सी है, और फिर इस तरीके से हम इसमें जोड़ देंगे।
तो देखो हमने आस्तीन जॉइंट कर ली है। अब हम इसी तरीके से दूसरी वाली में भी कर लेंगे। तो देखो मैंने दूसरी वाली भी तैयार कर ली है। अब नीचे हम frill लगाएंगे। तो frill की चौड़ाई ली है मैंने तीन इंच और इस पट्टी को इस तरीके से डबल कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे। आपको सिलाई दो पॉइंट जितनी ही लगानी है और frill बना लेंगे इसकी। बाहर की साइड में थोड़ा सा कपड़ा हमारा इधर उधर हो रहा था तो हमने छाट के निकाल दिया। अगर आपको ज़रूरत हो तो आपको निकालना वरना नहीं निकालना है। और इस तरीके से हम चुन्नट डाल लेंगे इसमें। frill बोलो या चुन्नट बोलो, बात एक ही है। और इस तरीके से हम इसमें लगा लेंगे इसको। और बाकी frill को कटिंग कर देंगे और इस तरीके से इसको पलट लेंगे और ऊपर से हम एक सिलाई लगा देंगे और एक सिलाई और लगा देंगे हम, ताकि हमारी जो frill अच्छे से बैठ जाए, वो बाहर उठने की समस्या नहीं रहेगी इसमें। तो हम इसी तरीके से दूसरी वाली आस्तीन में भी frill को तैयार कर लेंगे। तो देखो मैंने दूसरी वाली साइड में भी frill को लगा लिया है। अब हम इसको पलटेंगे और सिलाई लगाएंगे साइड। तो अब हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो हमने जो दो इंच का मार्जिन लिया था साइड में, तो हमको इसी तरीके से दो इंच मार्जिन कवर करते जाना है और आपको सिलाई चला लेना है और आपको हिप साइज के यहाँ से आके आपको रोक लेना है। तो आपका हिप कहाँ आए वो देख लेना है और रोक लेना है मशीन को, और मशीन को एक दो बार आगे पीछे कर देना है तो हमारी सिलाई खुलेगी नहीं वो। तो हम इसी तरीके से दूसरी वाली साइड में भी फिटिंग लगा लेंगे और नीचे से भी आपको आते आते आपको हिप के यहाँ पे आके रोक लेना है और सिलाई को आगे पीछे कर लेना है दो तीन बार और निकाल देना है। अब हम चोक को बनाएंगे इसके। तो इस तरीके से आपको कपड़े को ले लेना है डबल फोल्ड करके नीचे से। तो आप देखना friends मैं किस तरीके से चोक बना रही हूँ, आपको इसी तरीके से बनाना है। तो यहाँ पे इस तरीके से लेना है आपको और मशीन को रोक देना है और फिर घुमा लेना है और फिर से इधर से कपड़े को मोड़ लेना है और सिलाई चलानी है इसमें और फिर पलट लेंगे इस तरीके से। तो मैं किस तरीके से पलटा है मैंने आपको ध्यान देना है।
तो हम इसी तरीके से दूसरे वाली साइड में भी तैयार कर लेंगे चौक को। तो देखो हमारी दोनों साइडों के चौक रेडी है। अब हम नीचे की साइड से इसको फोल्ड करेंगे। तो इस तरीके से आपको एक इंच कपड़े को फोल्ड कर लेना है और सिलाई चलानी है। हम इसी तरीके से दूसरी वाली साइड में भी पलट लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, ये हमारी जो है कुर्ती रेडी है। तो मैं इसमें बाद में एक फूल अटैच करूँगी। अगर आपने इसका कटिंग का वीडियो नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके एक बार ज़रूर देख लेना। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आया हो ज़रा सा भी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।